हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो CBSE का रिजल्ट है वो कब तक आ सकता है। 2023 की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने टेंथ का और ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया है, वो कई सारे बच्चे कमेंट करते हैं, कई मैसेज आते हैं, वो पूछते रहते हैं कि कब तक रिजल्ट आ सकता है। तो देखिए, टेंथ क्लास का और ट्वेल्थ क्लास का जो रिजल्ट है आपका CBSE का, वो आपका नॉर्मली पहले क्या होता था आपको पता हो, पहले जो पेपर होते थे वो हमारे मार्च में होते थे, ठीक है, शुरू मार्च में होते थे और अप्रैल एंड और कई बार तो मई तक पहुंच जाते थे, मई के स्टार्टिंग तक भी पेपर पहुंच जाते थे, इस तरीके से चलते थे। लेकिन इस बार आपके जो बोर्ड एग्जाम है वो आपके फेब में शुरू हो गए थे, यानी कि पहले शुरू हो गए थे, ठीक है। बाकी आपका रिजल्ट जो है वो आएगा आपका मई महीने में ही, यानी कि मई मंथ तक ही आपका रिजल्ट आ सकता है। पहले भी मई में ही आता था और इस बार भी मई में ही आने के चांस है आपके रिजल्ट। ये हो सकता है कि पहले के मुकाबले, जैसे पहले क्या होता था, इक्कीस मई के बाद कभी भी रिजल्ट आ जाता था, इक्कीस मई, बाईस मई, पच्चीस, छब्बीस तक आ जाता था, ठीक है, नॉर्मली यही होता था। लेकिन हो सकता है भाई दो चार दिन पहले आ जाए, लेकिन आएगा मई महीने के आसपास ही।